हेलो गाइस, मैं मनीष आज आपका फिर से स्वागत करता हूं इस ज़बरदस्त वीडियो में। और आज के इस वीडियो में मैं एक और ड्राइंग प्रैक्टिस सेट आपके लिए लेके आया हूं, क्योंकि ड्राइंग की जितनी ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे उतना ही बेहतर आप सीख पाएंगे। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं इनके जो यहाँ पे टू डी व्यूज़ भी दे रखे हैं और थ्री डी व्यू भी इसका साथ में ही है। थ्री डी व्यू जो है वो हेल्प करेगा आपको इजीली ये ड्राइंग समझने में, ठीक है। इसका जो थ्री डी व्यू है उसको आप अच्छे से समझ लीजिए। सबसे पहले ये वाले देखिए, इसमें क्या क्या डिटेल्स इसकी दे रखी है इस व्यू में, इसको देखेंगे। इसमें देखिए आपको एक चीज़ अलग दिखेगी, ये जो आप पार्ट देख रहे हैं वाइट कलर का, ये यहाँ से अलग और ये यहाँ पे हैचिंग दिखा रखी है, ठीक है। मतलब ये जो ड्रिल होल आप देख रहे हैं, ये यहाँ पे थ्री डी व्यू में देख सकते हैं। ये वाला जो ड्रिल होल है इसकी डिटेल देने के लिए यहाँ पे ये डिटेल्स, इनकी डिटेल्स देने के लिए इन्होंने क्या किया है, यहाँ पे ये थोड़ा सा कट करके दिखा दिया। मतलब कट करके यहाँ से अगर काटें, कट करके दिख जाए, उसके लिए यहाँ से जो कट गया है, जो एरिया कट गया है वहाँ पे क्या है, हैचिंग है, ठीक है। और ये जहाँ पे होल है वहाँ पे देखिए हैचिंग है नहीं, तो इससे क्लियर पता चल जाएगा, इसकी काफ़ी डिटेल यहाँ से मिल जाए, इसलिए यहाँ से ऐसा कर रखा है, ठीक है। दूसरा व्यू ये देखिए, अगर इधर से देखेंगे तो ये वाला साइड व्यू है, इसमें जो भी डिटेल्स हैं उनकी भी सारी बात करेंगे और यहाँ पे जो रेडियस वगैरह दे रखी है वो सारी मैं आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, पहले इस व्यू की बात करते हैं, इसमें क्या क्या डिटेल्स दे रखी है। ये वाली रेडियस है आर सौ, ये यहाँ पे जो रेडियस है ये आर सौ की रेडियस है, ठीक है। और इसमें यहाँ पे देखिए अंदर की साइड में यहाँ पे आर अस्सी की बनी हुई है रेडियस, यहाँ पे जो ये अंदर वाली ये रेडियस है ये अस्सी की रेडियस है, ठीक है। इसके बाद में यहाँ की ये जो अंदर वाली डिस्टेंस देखेंगे आप, ये वाली यहाँ से ये जो फ्लैट दिख रहा है, इस फ्लैट से लेके इधर वाले फ्लैट तक की डिस्टेंस जो लेंथ है वो है 140, ठीक है। यहाँ पे आप देखेंगे एक और चीज़ आपको देखने को मिलेगी, यहाँ पे देखिए ये जो लेंथ है यहाँ से ये 73 और यहाँ से एक 91, ये क्या है इनको जूम करके दिखाता हूँ। यहाँ पे सबसे पहले आपको बता देता हूँ, ये वाला जो साइड वाला होल है, साइड में ये दो होल हैं, इनकी डिटेल्स दे रखी है और इनमें क्या क्या है अंदर, ये जो सारी चीज़ें वो यहाँ पे देखने को मिलेंगी। अब ये देखिए लेंथ 73 क्या है यहाँ पे देख रहे हैं। अब ये काउंटर बना हुआ है, ये काउंटर जिसका डाया कितना है 49, ये बड़ा वाला डायामीटर जो 49 है वो सेंटर से तिहत्तर एम एम, मतलब इसकी अगर 140 है तो आधा कितना करेंगे तिहत्तर, 73, और यहाँ से ये तीन एम एम डेप्थ में, मतलब ये जो काउंटर है जिसका डाया 49 है वो है तीन एम एम की डेप्थ में, ठीक है। और यहाँ पे थ्री डी व्यू में भी आपको दिख जाएगा, देखिए यहाँ पे अंदर की साइड में एक काउंटर बना हुआ है ये तीन एम एम की डेप्थ में और इसका डाया है 49, ठीक है। और जो इसके बाद में आप देख रहे हैं ये छोटा वाला डाया, बीचों बीच जो छोटा डाया है वो है डायमीटर 22। कैसे पता चला ये डाया है, यहाँ पे देखिए डाया का सिंबल है फाइव, फाइव से शो करते हैं डाया को, ठीक है। नेक्स्ट है ये जो बड़ा काउंटर बना हुआ है यहाँ पे, ये कितना है, थर्टी सिक्स का, ठीक है। और सेंटर से इसकी ये वाली लेंथ है, ये है नाइन्टी वन, ठीक है। और क्या डिटेल्स इसमें दे रखी है, यहाँ से इस हॉल की डिटेल होगी, ये सारी डिटेल्स हो गई। यहाँ पे देखिए ये नीचे वाला हॉल, ये वाला जो हॉल है, इन हॉल की डिटेल यहाँ पे है। ये हॉल कितने का है भाई, इसमें भी देखिए ऊपर काउंटर बना हुआ, नीचे छोटा हॉल है। नीचे वाला जो हॉल है वो है दस एम एम का, जो बीचों बीच है, ठीक है। जो होल बीचों बीच है वो दस एम एम का है। इसमें जो काउंटर बना हुआ है वो डाया बाईस का है और नीचे की तरफ भी एक काउंटर बना हुआ है जो डाया पैंतीस का है, जिसकी डेप्थ है दो एम एम। ऊपर वाला जो डाया बाईस का काउंटर बना हुआ है उसकी डेप्थ है पाँच एम एम, ठीक है। अब नीचे की तरफ, नीचे जो इस 3d व्यू में दिख नहीं रहा है, इस सीट के बिल्कुल नीचे आप देखेंगे इस तरह का एक काउंटर बना हुआ है, ठीक है, जिसमें इसका डायमीटर दे रखा है। इसकी ये जो आईडी है, ये वाला आप देख रहे हैं, ये वाला डायमीटर है, ये तो है कितना 64 यहाँ दे रखा है। और ये जो काउंटर बना हुआ है, ये देखिए यहाँ इसमें दिख रहा है, ये वाला जो काउंटर बना हुआ है इसका जो डाया है वो है 120। ये सारी डिटेल्स इधर से मिल गई। अब इस वाले व्यू में देखते हैं यहाँ पे क्या क्या दे रखा है भाई। यहाँ पे दे रखा है इस, ये जो फ्लैंज है ये नीचे इसकी जो थिकनेस है वो बीस एम एम है, ठीक है। और ये जो काउंटर नीचे की तरफ बना हुआ है उसकी जो हाइट है वो है कितनी, छः एम एम। और इसकी जो ओडी है, ये काउंटर नहीं है, ये एक डाया ही है। देखिए यहाँ पे ये, ये जो ओडी है ना, ये डाया और डायमीटर कितना है एक सौ बावन, जिस पे चैम्फर भी मांगा है one point five into forty five degree का चैम्फर मांगा है, ठीक है। और इसमें किसकी डिटेल दे रखी है यहाँ पे देखिए, ये वाला जो बड़ा डायमीटर है इसमें यहाँ पे ये तो दिखा दिया, ये 64 का है, ठीक है। और ये जो और ऊपर बना हुआ है काउंटर, आईडी की तरफ में देखेंगे तो दिखेगा 3d व्यू में, ये 130 का है, ओके। और यहाँ पे ये जो रेडियस बनी हुई है, ये वाली, ये वाली जो रेडियस है ये है आर एटी की, और ये ऊपर जो रेडियस बनी हुई है ये है आर सिक्सटी की रखी। और यहाँ से यहाँ तक की जो हाइट है, इसकी टोटल हाइट है वो है 182, ठीक है। और ये जो होल बने हुए इनकी पोजीशन क्या है भाई, जो इसका बॉटम है यहाँ पे ये वाली फ्लैंज का बॉटम, नहीं कि इसका बॉटम, फ्लैंज के यहाँ से इस वाले फेस से लेके इसकी जो हाइट है, इसका सेंटर है वो है 150, ठीक है। और इसमें और क्या डिटेल्स हैं, इसकी भी सारी डिटेल्स जो भी थी वो सारी हो गई। यहाँ पे देखिए ये आर ट्वेंटी फाइव है, यहाँ नीचे की तरफ आर ट्वेंटी फाइव और यहाँ पे ये आर फोर्टी फाइव, ठीक है। ये आर की डिटेल हो गई। और क्या क्या है, और इसमें देखिए ये वाली है, ये है आर छत्तीस की, ये जो ऐसे उभरी हुई रेडियस है ना, आर छत्तीस की रेडियस है। ये जो होल है बाईस वाला जो इसमें काउंटर है दस का, ये वाला होल है, यही है। ये होल कितने हैं, ये होल है छः, छः कैसे हैं, यहाँ पे देखिए दे रखा है सिक्सटी डिग्री पे एक होल है, एक दूसरे से सिक्सटी डिग्री पे, मतलब थ्री सिक्सटी में कितने हो गए, छः होल हो गए, ठीक है। आर सेवेंटी सिक्स ये अंदर वाली आर है, ये सेवेंटी सिक्स है, ये आर छत्तीस है, ये आर एक सौ चालीस है। आर एक सौ चालीस कौन सी, ये आर एक सौ चालीस की पी सी डी पे बने हुए हैं, मतलब पिच सर्किल डाया कितना हो जाएगा दो सौ अस्सी, इसका पिच सर्किल डाया हो जाएगा 280 और ये वाली जो रेडियस है ये है आर सेवेंटी सिक्स। ये देखिए यहाँ पे पीसीडी में आर करके दे रखा है, मतलब डाया हो जाएगा 280, ठीक है। 280 की पीसीडी पे जो ड्रिल होल हैं वो छः बनाने हैं और एक दूसरे से 60 डिग्री पे हो जाएंगे, जिनका डायमीटर देखिए यहाँ पे 22 का उसमें काउंटर, 10 की इसमें छोटा वाला और नीचे से भी काउंटर जो दो एम एम की डेप्थ में डाया 35 का है, ठीक है। तो इस तरह से ये सारी ड्राइंग क्लियर हो गई है। अगर अभी भी इसमें कोई डाउट हो तो मुझे कमेंट करके बता सकते हो। whatsapp group में जुड़ने के लिए जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी knowledge TV में, वहाँ पे काफ़ी लोग जुड़े हुए हैं। अगर मैं भी रिप्लाई नहीं करता हूँ तो वहाँ पे बहुत से ऐसे लोग जुड़े हुए हैं जो आपकी प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट कर देंगे, ठीक है। और मुझे कैसे वीडियोस बनाना चाहिए, कैसे वीडियोस की आपको ज़रूरत है, उसकी सजेशन देना मुझे न भूलें। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।